लंबी लंबी किस पेरे सूटी हरा।
पहन के मैया आई है, कौन के दुष्टों चंडी रूप की बात।
नमस्कार, मैं राजीव चौधरी। देवराज इंद्र का दरबार सजा था। दरबार में बड़ी अजीब सी हलचल मची थी। तमाम देवी देवता इंसानों के आडंबरों को देखकर मंद मंद मुस्कुरा रहे थे, किंतु माँ लक्ष्मी, माँ सरस्वती और माँ दुर्गा अचरज भरी निगाहों से भूलोक पर प्राणियों के ढोंग देखकर विचलित थी। सभी की निगाहें तीनों माताओं पर टिकी थी। यकायक सभा में देव ऋषि नारद जी का आगमन हुआ। सभी की नजरें देव ऋषि नारद जी पर जा ठहरी। माँ लक्ष्मी जी ने देव ऋषि नारद जी से पूछा, हे देव ऋषि नारद, भूलोक के क्या समाचार है? माता लक्ष्मी जी के इस प्रश्न से देव ऋषि नारद जी थोड़े गंभीर हुए और कहा, कुछ मत पूछिए माते, इंसान नाम के प्राणी ने भूलोक पर देवताओं के नाम पर एक साम्राज्य खड़ा कर लिया है। जो लोग अब से पहले दुख या चिंता की घड़ी में देवी देवताओं का स्मरण किया करते थे, वो अब स्वयं ही देवी देवता बने घूम रहे हैं। पूजा के स्थान पर नृत्य है, आराधना के समय कूद फांद, भक्ति के स्थान पर मनोरंजन को स्तुति समझकर समस्त भूलोक पर ढोंग भय का आतंक मचाए हुए हैं। देव ऋषि नारद जी के इस कथन पर प्रश्न करते हुए माँ सरस्वती जी ने पूछा, हे देव ऋषि, क्या माँ की महिमा समाप्त हो गई? देव ऋषि नारद जी ने कहा, माँ की महिमा कभी समाप्त नहीं होगी, किंतु जो चल रहा है वो जरूर चिंताजनक है। इतना कहकर देव ऋषि नारद जी ने भरी सभा में एक वृत्त चित्र चला दिया।
शरीर टूटता है सारा, सिर में दर्द रहता है, कमर में दर्द रहता है बाबू।
ये देखिए माते, ये कोई चौराहे वाली mata बनी बैठी है और mata के नाम पर ये क्या तमाशा कर रही है। ये स्वयं को चौराहे वाली mata कहती है और लोगों के दुख हरने के नाम पर धन बटोरती है। माँ सरस्वती कुछ सोचती इससे पहले ही देव ऋषि नारद जी ने दूसरा व्रत चित्र चला दिया। इसे भी देखिए माते, ये सिगरेट गांजा फूंकने वाली mata है। ये माँ शब्द पर कलंक है। इसका दावा है कि आप इसके सिर आती है और सिगरेट मांगती है। सभा में सन्नाटा छा गया। माँ दुर्गा ने सन्नाटे को तोड़ते हुए पूछा, हे देवऋषि, क्या ये सब हमारे नाम पर हो रहा है? माँ दुर्गा का प्रश्न सुनकर देव ऋषि नारद जी मंद मंद मुस्काए तथा एक और व्रत चित्र भरी सभा में चला दिया। ये देखिए माते, ये खंजर वाली mata है। दावा करती है कि आप इनके भी सर आती है और इनके खंजर से डरकर समस्त रोग भाग जाते हैं। इससे पहले कोई अगला प्रश्न भरी सभा में करता, देव ऋषि नारद जी ने एक के बाद एक कई व्रत चित्र चला डाले।
हे माते, आप नारी ही नहीं पुरुषों के सर भी आती हो। ये देखिए प्राणी आपके नाम पर भरी सभा में खून पी रहा है। इसका कथन है कि आप इसके भी सर आकर खून मांगती हो। ये महिलाओं के परिधान पहनकर घूम रहा है। इसके अतिरिक्त ये कोहनी मारने वाली mata है जो अपने दरबार में मूर्ख भक्तों की कमर में कोहनी मारती है। इनका भी दावा है कि इनकी कोहनी में शक्ति है, दो चार कोहनी में सभी कलेश छूमंतर हो जाते हैं। ये सब देखकर देवराज इंद्र की सभा में सभी देवगण एक दूसरे को देखने लगे। माता लक्ष्मी ने सभी को संबोधित करते कहा कि जब इंसान किसी के अनुभव या भावनाओं के शिखर तक पहुंचते हैं तो दिव्य चेतना का उद्भव का अनुभव करते हैं, क्योंकि ये चेतना का सर्वोत्तम शिखर है। किंतु हमारे नाम पर यह ढोंग देखकर हमें लग रहा है कि मनुष्य मूर्खता के रसातल में पहुंच चुका है। ध्यान, समाधि, आराधना और पूजा के नाम पर सिर्फ और सिर्फ पाखंड और अंधविश्वास में उलझ चुका है, या कुछ दुष्ट लालची नर नारी sanatan dharm के ज्ञान उसकी शक्ति को मिटाकर अपना अंधविश्वास का साम्राज्य खड़ा करना चाहते हैं। सभा में सभी माता लक्ष्मी से सहमत हुए। इसी बीच देवराज इंद्र ने सभी को संबोधित करते हुए कहा कि माँ की महिमा अपरंपार है। वो सदैव अपने बच्चों पर अपना प्रेम और आशीर्वाद बनाए रखती है। वो कभी अपनी संतान को परेशान नहीं देख सकती। फिर ये कौन लोग हैं जो ऐसा कर रहे हैं? इतना कहकर देवराज इंद्र ने महर्षि चरक, महर्षि सुश्रुत, महर्षि वाग्भट और महर्षि पतंजलि से प्रश्न किया कि हे महर्षियों, आप मनुष्य के रोगों के ज्ञाता हो। क्या आपके ग्रंथों में कोहनी मारने, खून पीने, सिगरेट फूंकने, गांजा पीने, मानसिक रूप से पागलों की तरह कूदने फांदने से किसी रोग का निदान लिखा है? देवराज इंद्र के प्रश्न का उत्तर देते हुए महर्षि वाग्भट ने खड़ा होकर कहा कि हे देवराज, मेरे द्वारा रचित आयुर्वेद के प्रसिद्ध ग्रंथ अष्टांग संग्रह तथा अष्टांग हृदय में ऐसा कोई विवरण नहीं है। ये जो कर रहे हैं वो सरासर पाखंड है। इतना सुनकर देवराज इंद्र की दृष्टि महर्षि सुश्रुत की ओर गई। महर्षि सुश्रुत ने कहा, हे देवराज, प्राचीन भारत के महान चिकित्सा शास्त्री एवं शल्य चिकित्सकों में मेरा नाम है। आयुर्वेद के महान ग्रंथ सुश्रुत संहिता लिखी है, किंतु इस तरह का पाखंड मेरे ग्रंथ में भी नहीं है, ना किसी मनुष्य का इन तरीकों से रोग दूर हो सकता। इतना सुनकर देवराज इंद्र महर्षि चरक के सम्मुख अपना प्रश्न दोहराया। कहा, हे महर्षि, आप तो राजवैद्य रहे हैं, क्या इन तरीकों से मनुष्य का कोई रोग दूर हो सकता है? महर्षि चरक ने उत्तर देते हुए कहा कि हे देवराज इंद्र, मैंने समस्त जीवन मनुष्य के खान पान से लेकर हुए समस्त रोगों का अध्ययन किया। आयुर्वेद का प्रसिद्ध ग्रंथ चरक संहिता के रूप में मनुष्य जाति को दिया। इसमें रोगनाशक, रोग निरोधक दवाओं का उल्लेख किया, समस्त औषधि विज्ञान का वर्णन किया। लिखा भी कि कोई तंत्र मंत्र मनुष्य के रोग दूर नहीं कर सकता। अगर मनुष्य रोगी है तो रोग का कारण जानकर औषधि दे दी जाए। किंतु आज ये चमत्कार की आड़ में जो हो रहा है, मैं इस आडंबर से व्यथित हूँ। अगर चमत्कार से रोग दूर होते तो स्वयं भगवान श्री राम मूर्छित अपने भाई लक्ष्मण के लिए हनुमान जी को औषधि के रूप में संजीवनी बूटी लेने हिमालय ना भेजते।
क्या आज के काल में ये ढोंगी भगवान श्री राम और माता जानकी से भी अधिक शक्तिशाली हो गए? महर्षि चरक बोलते चले गए, अगर जीवन है तो रोग भी होना निश्चित है, एक दिन मौत भी निश्चित है। अगर चमत्कार से किसी को बचाया जा सकता तो स्वयं भगवान श्री कृष्ण अपने भांजे अभिमन्यु को कदापि मौत के मुंह में ना जाने देते। महर्षि चरक का पूरा वृत्तांत सुनकर महर्षि पतंजलि खड़े हुए और कहा कि मैं महर्षि चरक की वाणी से सहमत हूँ। हे देवराज, अगर चमत्कार या आशीर्वाद से मनुष्य के रोगों को छुटकारा मिलता तो मुझे योग सूत्र, योग दर्शन, अष्टाध्यायी पर भाष्य और आयुर्वेद पर ग्रंथ ना लिखने पड़ते। इतना सुनते ही देवऋषि नारद ने सभा में एक बार फिर एक के बाद एक कई वृत्त चित्र चला दिए, जिसमें कोई मरोड़ खाने वाली mata थी तो कोई लड्डू खाने वाली, कोई नीम के पत्ते लपेटकर नीम के पत्तों वाली mata बनी बैठी थी तो कोई मूछ वाली mata थी, कोई नारियल मुंह से पाड़ने वाली mata थी तो कोई सरसों का तेल पीने वाली mata, कोई साईं बाबा की लाडली mata बनी झूम रही थी तो कोई जीभ हिलाने वाली mata. अनेकों ऐसी पाक कथित पाखंडी माताओं को देखकर भरी सभा से आवाज आई, क्या इसका कोई प्रतिकार नहीं करता? अगर ऐसा चलता रहा तो ज्ञान विज्ञान से भरा sanatan dharm जादू टोने ढोंग पाखंड का धर्म बनकर रह जाएगा। ज्ञानी गुरु कोने में सरक जाएंगे और अज्ञानी लोग sanatan dharm को अपनी कमाई का अड्डा बना लेंगे।
कि ये ड्रामेबाजी में कभी कोई मत फंसो। किसी के जंतुर भरने में इतनी ताकत नहीं कि हमारे कर्मों को नष्ट कर दे। ये भगवान ने आयुर्वेद बनाया, भगवान ने डॉक्टर बनाए। भारत में इतने इतने बड़े पढ़ लिख कर डॉक्टर ये सब बेवकूफ हैं क्या? हमारे भारतवासी ऐसे अंधविश्वासी हैं, इसमें लगे। इस बात को हम अंधविश्वास का खंडन करते हैं।
इतना सुनकर विद्या और ज्ञान की देवी सरस्वती ने कहा कि हे समस्त देवगणों, हम किसी के सर नहीं आते, हमारा काम है संसार को ज्ञान देना, अज्ञानता नहीं। भला किसी के सिर आकर और ये तमाशा करने की हमें क्या आवश्यकता आन पड़ी। हालांकि ये सब हमारे sanatan dharm और आस्था के नाम पर होता है तो लोग इसे स्वीकार भी कर लेते हैं। देवी या देवता आने का दावा करने वाले ज़्यादातर लोग वो होते हैं जो किसी न किसी मानसिक परेशानी से जूझ रहे होते हैं। जब वे भक्ति का माहौल में जाते हैं, ये एक किस्म का सम्मोहन है जिसमें ये बीमार लोग खुद से भी सम्मोहित हो जाते हैं और तिंद्रा में आकर झूमने लगते हैं, कुछ भी बोलने लगते हैं। ये शातिर लोग हैं जो आस्था से खेलते हैं। वे खुद पर देवी या देवता आने का दावा करते हैं। यहाँ तक कि वे ये भी कह देते हैं कि उन पर हफ्तों से कई दिन से देवी आती है। इस तरह से वे दुकान सजा लेते हैं और mata बनने का ढोंग शुरू कर देते हैं। हमारे नाम से धन वस्तु का संग्रह करते हैं। भला हम क्यों किसी के सर आकर किसी को सिगरेट भांग पीने को कहेंगे, ये नशेड़ी लोग हैं। जबकि हम लोक से परे अलौकिक रूप है, सूक्ष्म तरह से सूक्ष्म रूप है, हम माँ का रूप है। हमारी अनुभूति के लिए पहला कदम ध्यान में बैठना है। हम अरुणा है, नवजीवन की शिल्पकार है, सृष्टि का सर्जन है। त्याग, समर्पण और ममता और ज्ञान हमारा आभूषण है। हम गंगा धारा सी निश्चल है, गोमती सी शीतल है। जो लोग हमारे नाम पर ये सब ढोंग कर रहे हैं वे दंड के अधिकारी है। इतना कहकर mata भरी सभा से अदृश्य हो गई।